जय श्री कृष्णा दोस्तों, आप सभी का मोस्ट वेलकम है मेरे इस चैनल पर। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारी कुंडली के जो सौम्य ग्रह हैं, शुभ ग्रह हैं, वो किस प्रकार से शुभत्व यानी कि राजयोग प्रदान कर सकते हैं। जी हाँ, राजयोग बना सकते हैं आपकी कुंडली में, और वो किस प्रकार से बनाएंगे, चाहे वो जैसे कि आप जानते हैं कि शुभ ग्रहों के बारे में, शुभ ग्रह कौन-कौन से हैं, जैसे कि चंद्रमा शुभ ग्रह है और सौम्य ग्रह है। उसी प्रकार से बुध शुभ ग्रह है और सौम्य ग्रह भी है, और देवगुरु बृहस्पति शुभ ग्रह है, सौम्य ग्रह भी है। साथ ही में शुक्र शुभ ग्रह है और सौम्य ग्रह है। तो दोस्तों, ये सभी ग्रह, चाहे वो एक ही ग्रह बहुत अच्छा राजयोग बना सकता है, दो इनमें से दो ग्रह बना सकते हैं, इनमें से तीन ग्रह बना सकते हैं, और चारों के चारों भी कई बार शुभ राजयोग को प्रदान करने वाले यहाँ पर सौम्य ग्रह होते हैं। तो वे किस प्रकार से हमारी कुंडली में राजयोग बना सकते हैं, उसके बारे में हम इस वीडियो में जानते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर ज्योतिष शास्त्र क्या प्रभाव और प्रभावित करता है, क्या इंडिकेट करता है, आइए जानते हैं इन शुभ ग्रहों के प्रभाव को कि किस प्रकार से ये राजयोग बना करके और आपकी जीवन में, हमारे जीवन को, जीवन के किस किस हिस्से को, लाइफ के कौन-कौन से पार्ट्स को जो है प्रभावित करते हैं अपने शुभ दृष्टि या शुभ योग के शुभ योग की तरह से। तो आइए जानते हैं, यहाँ पर ज्योतिष शास्त्र का कथन है दोस्तों कि एकोपि केंद्र भवने नव पंचमो वा भास्वन्मयूख विमलीकृत दिग विभागा निःशेष दोषम पहत्य प्रशुभं प्रसूतं शुभं प्रसूतं दीर्घायुषं विगत रोग भयं करोति। दोस्तों, यहां पर सीधे सीधे ज्योतिष शास्त्र कहता है कि अगर इन सौम्य ग्रहों में से कोई भी एक ग्रह या इससे अधिक भी यदि ऐसे ग्रह हैं जो प्रकाशमान हो, शक्तिशाली हो कुंडली में, तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन यदि इन सौम्य ग्रहों में से चंद्रमा, बुध, गुरु और शुक्र, इन सौम्य ग्रहों में से एक भी ग्रह अगर कुंडली में समस्त कुंडली की समस्त दिशाओं को प्रकाशित करता हुआ, प्रभावित करता हुआ यदि बैठा है, प्रभावित और प्रकाश का मान यहां पर यह है कि वो ग्रह शक्तिशाली है। और शक्तिशाली किस प्रकार से होगा?
शक्तिशाली इस प्रकार से होगा कि सपोज दैट आप बुध की बात ले लीजिए, हम बुध की बात यहां करते हैं इन सौम्य ग्रहों में से, तो बुध जो है वो यदि बुध उच्च का कहां होता है, स्वराशिगत, जैसे कन्या में या फिर मिथुन में, तो यहां आकर के बुध स्वराशिगत अपने घर में बैठ करके उच्च का हो जाता है। स्वग्रही भी कह सकते हैं और मूल त्रिकोण राशि भी कह सकते हैं। तो इन तीनों सिचुएशंस में, इसके अलावा चौथी सिचुएशन ये है कि वह बुध जो है अपने मित्र के घर में हो। जैसे बुध आपको बहुत शुभ फल शनि के घर में भी देता है, अच्छा होता है बुध शनि के घर में बैठा हुआ। वहीं बुध जो है देवगुरु बृहस्पति के साथ में बैठा हो, वहीं बुध जो है सूर्य के साथ में बैठा हो। ये ये बहुत अच्छी सिचुएशन है देवगुरु बुध की। तो बुध को हम यहां सौम्य ग्रहों में से एक एग्जाम्पल के तौर पर ले रहे हैं। तो बुध अगर इन इन राशियों में, इन मित्र राशि में, स्वराशि में, उच्च राशि में या मूल त्रिकोण राशि में, इन चारों सिचुएशन से अगर बैठा है तो ये समझिए कि बुध जो है समस्त दिशाओं को प्रकाशित कर रहा है। प्रकाशित यानी कि अपने से प्रभावित फल समस्त दिशाओं को कुंडली को दे रहा है, आपके जीवन को दे रहा है। इसे कहते हैं कि ग्रह का ग्रह जो है समस्त प्रकार से कुंडली को और आपके जीवन को प्रभावित कर रहा है। तो वही बात यहां पर आई, इन इन सिचुएशंस में अगर वो बुध समस्त दिशाओं को प्रभावित करता हुआ और कुंडली के फर्स्ट हाउस में बैठा हो या फिर फोर्थ में वैसा बैठा हो या सेवेंथ में बैठा हो या फिर टेंथ में बैठा हो, तो ये केंद्राधिक स्थान होते हैं। अगर इनमें से किसी में भी बैठा हो प्रभावित होकर के अच्छी कंडीशन को लिए हुए, तो दोस्तों वो बुध जो है यहां पर राजकारक योग बनाता है। उसके बाद में इसके अलावा भी वह बुध प्रकाशित होकर के, शक्तिशाली होकर के अगर त्रिकोण में बैठा है, यानी कि कुंडली के नाइन्थ हाउस में बैठा है या फिर फिफ्थ हाउस में बैठा हुआ है, तो दोस्तों वहां पर वो बुध जो है बहुत पूर्ण शक्तिशाली है और राजयोग का कारक है। राजयोग जरूर कुंडली में बनाएगा। इसी भी प्रकार, इसी प्रकार से आप कुंडली के और सौम्य ग्रहों को भी देख सकते हैं। एक है या एक से अधिक ऐसी सिचुएशंस में बैठे हैं तो निश्चित रूप से वो वो ग्रह आपके जीवन को प्रभावित कर रहे हैं अपने शुभ फल से, शुभ या और वो शुभ फल है राजयोग।
तो यह राजयोग का निर्माण वो दोनों तीनों या एक ग्रह जो है आपकी कुंडली में राजयोग का निर्माण कर रहा है। दोस्तों, अब ये शुभ ग्रह बुध जो है आपको क्या क्या देगा? सौम्य ग्रहों में से मैंने कहा कोई भी हो, तो यहां पर बुध का एग्जाम्पल हम चल रहा है। तो बुध यहां पर जो है एक तो आपको दीर्घायु प्रदान करने वाला है, विगत रोग भयम करोतु, ऐसे व्यक्ति को अभय कर देता है। बहुत सारे ऐसे लोग या बहुत सारी शक्तियां ऐसे व्यक्ति के बचाव के लिए हमेशा आगे आती रहती हैं, ऐसा आपने नोटिस किया होगा। उसके बाद में दीर्घायु प्रदान करती है। दीर्घायु आज के हिसाब से आप जितने भी मान लीजिए, चाहे अस्सी मान लीजिए या सौ मान लीजिए, तो दीर्घ आयु प्रदान करता है। साथ ही में जीवन के बहुत सारे हिस्से प्रभावित करता है। हिस्से का मतलब जैसे जवानी है, इस जीवन का पार्ट है, तो जवानी में जो जो सुख मिलने चाहिए, चाहे वो शारीरिक हो, चाहे वो भौतिक हो, चाहे वो मान हो, इज्जत हो, पद हो, प्रतिष्ठा हो, ये सारी चीजें वो ग्रह आपको जीवन में देगा। रोगों से रक्षा करेगा, भले ही रोग हो जाए जीवन में, लेकिन रोग आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे। विगत रोग भयम करोति, निशेष दोषमपहत्य शुभम करोति। आपके जीवन में जो है सभी शुभत्व प्रदान करते रहेंगे। साथ ही में दोस्तों, ये चाहे बुध की बात हो चाहे और किसी शुभ ग्रह की बात हो, इनमें से चारों में से कोई भी शुभ ग्रह यदि इन केंद्रों में या नौ पांचों नाइन्थ हाउस फिफ्थ हाउस में बैठ करके प्रकाशित कर रहा है पूरी कुंडली को, शक्तिशाली है, तो इसमें बहुत बड़ा एक गुण है, वो ये है कि कुंडली के और भी जो दोष हों किसी भी प्रकार के, इन ग्रहों के अलावा और भी कोई क्रूर ग्रह यदि कोई दोष फैला रहे हों, तो समस्त दोषों का हरण कर देने वाला ये बुध यहां पर बैठा है। या फिर इन चारों ग्रहों में से जो शुभ ग्रह प्रकाशित है, शक्तिशाली है, त्रिकोण में बैठा है, नौ पंचम में बैठा है, तो वो कुंडली के समस्त और भी ग्रहों के जनित कलेश, बाधा, पीड़ा, परेशानी आदि जो भी उपद्रव हैं, दोष हैं, उन सबको दूर कर देने वाला होता है ये एक ही ग्रह। और जितने ज्यादा सौम्य ग्रह पहले बताई गई सिचुएशन कंडीशन के अकॉर्डिंग होंगे, उतना ही उतना ही बड़ा राजयोग आपके जीवन में होगा। और राजयोग अक्सर मैं बताया करता हूं कि राजयोग का मतलब ही होता है कि जहां पर आप अपने आप को एक राजा जैसा महसूस करें, आपके सुनने वाले बहुत हैं, आप जो चाहते हैं वो हो जाता है, आपकी लाइफ बहुत अच्छी है, आप अच्छा खा पाते हैं, आप अच्छा पहन पाते हैं, बहुत एक आपका, चाहे वो आपकी एक कंपनी है या आपका कोई लीडरशिप है या फिर आप कुछ भी काम करते हैं और उसमें ऐसे बहुत सारे हजारों लोग हैं जो आपके कहने अनुसार चलते हैं, तो ये आपका राजयोग है। आप राज करते हैं, चाहे वो चार आदमी के ऊपर हो या फिर हजार आदमी के ऊपर हो या फिर पूरे देश के ऊपर हो। अब वो सब्जेक्ट आपका हो सकता है अलग, आप किस सब्जेक्ट से राज करते हो, आप अर्थशास्त्री हो, आप प्रधानमंत्री हो, आप मंत्री हो, या आप बहुत अच्छी पोस्ट पर बैठे हो, या आपका अपना व्यवसाय है, तो आपका यदि आपका अपना भी व्यवसाय है तो उसमें भी तो हजारों लोग काम करते हैं, तो आप उन सबके राजा हो और वो आपके लिए काम करते हैं। तो यहां पर जो है राजयोग इस प्रकार से प्रभावित करता है हमारे जीवन को। तो इसीलिए दोस्तों यहां पर ज्योतिष शास्त्र ने साफ कहा है, ऐसे व्यक्ति को अनेक प्रकार के सुख जीवन, सुख वैभव सभी प्रकार के यहां पर जीवन में मिलते हैं। और कृत विमलीकृत दिग्विभागा, सभी दिशाओं में उसका यश और कीर्ति चारों तरफ नेम फेम फैला होता है, जहां जाता है वहां जय जयकार होती है। तो ये शुभ ग्रह जितने संख्या में अधिक शुभ होंगे उतना ही आपको जो है बहुत अच्छा प्रभाव यहाँ पर जीवन में ये शुभ ग्रह आपको देते रहेंगे दोस्तों। तो ये मैंने एक बहुत सूक्ष्म तरीके से यहाँ पर बात कही, लेकिन यदि आपको और भी अधिक जानना है अपनी कुंडली के बारे में, एनालिसिस करवाना है, प्रेडिक्शन जानना है, या फिर रेमेडीज जाननी है, रेमेडीज करवानी है, कुंडली का एनालिसिस इत्यादि, तो उसके लिए आप हमारे स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर कॉल करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं और हमसे बात कर सकते हैं अपनी कुंडली के अकॉर्डिंग। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।